Hello students, welcome to our YouTube study channel Mathematics.O। तो इस वीडियो हम करने वाले हैं class 9 की theorem नंबर 8.3, जिसमें हमें दिया है if each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal then it is a parallelogram. यानी कि अगर किसी quadrilateral में अपोजिट साइड का जो पेयर है वो इक्वल होता है तो वो एक parallelogram होता है। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो भी हमसे पूछा जा रहा है या जो भी हमें प्रूव करना है तो उससे हमें मिलती जुलती फिगर बनानी है। ठीक है, ऐसा नहीं क्वाड्रिलेटरल हमसे पूछा कि तो हमने कैसा भी क्वाड्रिलेटरल बना दिया और उसको हम parallelogram प्रूव कर रहे हैं, नहीं, हमें क्या है parallelogram से ही मिलता जुलता फिगर बनाना है। तो इस तरह से हमने एक फिगर बनाया है जिसमें हमें दिया जा रहा है कि आमने सामने वाली साइड्स इक्वल है। तो हम मान लेते हैं कि ए डी जो है वो बी सी के इक्वल है और ए बी जो है वो डी सी के इक्वल है। ठीक है, ये हमें दिया हुआ है और हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव करना है कि ये एक parallelogram है। तो आप सभी को पता है parallelogram की दो कंडीशन क्या थी कि इसकी आमने सामने वाली साइड क्या होती है, इक्वल होती है। तो पहली चीज़ तो हमें दी हुई है कि आमने सामने वाली साइड्स इक्वल होती है। दूसरी एक और क्या प्रॉपर्टी थी इसकी कि जो आमने सामने वाली साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं, है ना। यानी कि ए डी जो होगी वो बी सी के पैरेलल होगी और ए बी जो होगी वो डी सी के पैरेलल होगी, है ना। तो एक चीज़ तो हमें दी है कि ए डी इक्वल है बी सी के और ए बी इक्वल है डी सी के। दूसरी चीज़ हमें प्रूव करनी है, है ना। तो दूसरी चीज़ अगर हम निकाल देते हैं तो वो क्या हो जाएगा, तो हम इजीली कह सकते हैं कि ए बी सी डी एक parallelogram है। ठीक है, चलो इसको प्रूव करते हैं। सबसे पहले हम लिखें गिवन। गिवन में क्या दिया है, तो गिवन में दिया है A B C D is a quadrilateral with B D diagonal. ठीक है, हमें बी डी डायगोनल ले लेना है। क्यों ले लेना है ये अभी मैं आपको बताता हूँ। जिसमें हमें दिया है A D is equal to B C, हमने सामने वाली साइड्स क्या बोली, इक्वल है। तो A B, A D is equal to B C and A B is equal to C D. और हमें प्रूव क्या करना है, ए डी पैरेलल है बी सी के, हमें ये प्रूव करना है। और दूसरा ए बी पैरेलल है सी डी के, हमें ये चीज़ प्रूव करनी है। ठीक है, दो चीज़ आपको समझ में आई। तो इसका हम प्रूफ देखेंगे अब। तो जो मैंने एक क्वाड्रिलेटरल बनाया था उसमें मैंने पहले से डायगोनल बी डी लिया हुआ है। इसका रीज़न ये है कि ये क्वाड्रिलेटरल क्या है, दो ट्रायंगल में डिवाइड हो जाएगा, है ना। और अगर हम इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देते हैं तो उसके बाद हो सकता है हमारा जो ये थ्योरम प्रूव करना है वो शायद थोड़ी ईजी हो जाए, है ना। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों ट्रायंगल को पहले कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके देखते हैं। तो हम लिखेंगे कि in, in triangle A B D and triangle, तो देखो हमने पहला कॉर्नर के लिए ये लिया है ना, तो इसके सामने कौन सा एंगल दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है ना। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करना है। तो एंगल सी, अब इस तरफ जाएं कि इस तरफ जाएं, तो यहाँ से हम इस तरफ आए हैं ना, तो इस तरफ जाने का कोई मतलब नहीं, लंबी साइड की साइड में दूसरी साइड में जाए, छोटी साइड की तरफ, तो सी डी बी, ठीक है। तो इन दोनों ट्रायंगल में देखो क्या इस ट्रायंगल हमें दिया गया है पहले से, ये साइड इस साइड के इक्वल है, है ना, तो यानी ए डी इक्वल हो जाएगा सी डी के, तो इसको भी लिख लेते हैं हम, A D is equal to C B, ठीक है। रीजन हो जाएगा इसका, ये हमें गिवन है, अंडरस्टैंड। फिर तो ये हो गया ए डी वाला हो गया, इधर से हम बी की तरफ चलते हैं, तो क्या है ए बी है, ए बी के इक्वल कौन सी साइड है, सी डी, है ना। तो इधर लिखेंगे हम कि ए बी इक्वल हो जाएगा सी डी के, इसका भी रीज़न क्या है, ये भी हमें गिवन है, है ना। अब ये वाली साइड देखो, तो ये वाली साइड क्या है, यानी बी डी, ये क्या है, दोनों में कॉमन है, कॉमन है ना, तो इसको लिखेंगे हम कि B D is equal to, तो यहाँ से हम इस तरफ आए थे और यहाँ से इस तरफ गए थे, तो यहाँ से अगर हम डी की तरफ जाएंगे तो वहाँ से कहाँ आएंगे, बी की तरफ आएंगे, तो B D is equal to D B, तो B D is equal to D B, reason क्या हो जाएगा, रीज़न हो जाएगा ये है कॉमन साइड, है ना। तो ये क्या हो गई, साइड हो गई, ये क्या हो गई, साइड हो गई, ये क्या हो गई, साइड हो गई। तो यानी side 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 congruence rule से हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, है ना। तो यहाँ लिखते हैं हम कि by side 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 congruence rule triangle A B D is congruent to triangle, बहुत ध्यान रखना है इसका, ठीक है। हालांकि हमने पहले ही देख रखा है इधर, लेकिन इसका बहुत ध्यान रखना, और पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया हुआ है कि किस तरह ध्यान रखना है। तो triangle A B D, A B D के इक्वल क्या हो जाएगा, सी डी बी, ठीक है। हालांकि ये हम पहले से लिख के चल रहे थे ना। अब जब ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इसका क्या मतलब हो गया, इसके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी क्या है, इक्वल हो जाएंगे, यानी एंगल ए हो जाएगा एंगल सी के इक्वल, एंगल बी हो जाएगा एंगल डी के इक्वल, है ना, और एंगल डी हो जाएगा एंगल बी के इक्वल, बात बराबर ही है। सो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये वाला एंगल लेंगे, ठीक है, एंगल बी लेके चलते हैं पहले हम, कि एंगल बी जो है वो इक्वल हो जाएगा एंगल डी के। तो एंगल बी तो दोनों ही है, तो हम कोई सा भी ले सकते हैं, अल्टरनेट है ना भाई।
अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है ना, तो हम मान लेते हैं कि इस एंगल में ये वाला एंगल है, तो इधर कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। इधर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये एक ही एंगल का हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो यानी इसमें ये वाला एंगल है तो इसमें ये वाला एंगल हो गई होगा, ठीक है। तो यानी कि therefore angle B is equal to angle D. अभी आप देखो ये दोनों क्या है भाई, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। देखो ए बी और डी सी ये दो लाइन है, इस तरह से ये मान लेते हैं ट्रांसवर्सल लाइन है, ठीक है। और ये दोनों क्या है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। अभी क्योंकि ये और ये इक्वल हो गए हैं, इसका क्या मतलब है, ये दोनों लाइन क्या होंगी, पैरेलल होंगी। जब ये दोनों लाइन पैरेलल होती हैं तभी तो ये दोनों एंगल इक्वल होते हैं। तो अभी हमें पता है कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल है, इसका मतलब है कि ये और ये लाइन क्या है, पैरेलल है। तो इधर लिखेंगे हम but these are alternate interior angles, ठीक है। देयरफॉर, देयरफॉर कौन सी साइड है, A B is parallel to C D, ठीक है, A B is parallel to C D, इसको वन नाम देंगे हम, समझ गए क्यों देंगे ये बताऊंगा मैं। तो एक एंगल हमने निकाल लिया, दूसरा एंगल अभी ये वाला बच्चा है ना, तो ये वाला एंगल अब ले लेते हैं हम, छोड़िए इसको, ये वाला ले लेते हैं। तो ये वाला एंगल कौन सा है, तो इस वाले ट्रायंगल में एंगल डी है और इस वाले ट्रायंगल में एंगल बी है, है ना। तो इधर लिखेंगे now, now angle D is equal to angle B, है ना। तो ये भी क्या है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, तो इसके ये क्या हो गया, अल्टरनेट इंटीरियर हो गया ना। इस तरह से ये ए डी हो गई, ये बी सी हो गई, ये तो आपकी बी डी हो गई। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो गए, अल्टरनेट इंटीरियर हो गए। और इधर अल्टरनेट इंटीरियर क्या है, इक्वल है। जब ये इक्वल है तो ये क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी, ठीक है, सेम एज इट इज इसकी तरह। तो लिखेंगे इधर, ओके, एक चीज़ इधर भूल गए हम, इधर लिखना था हमें बाई सी पी सी टी, भाई सी पी सी टी से इक्वल होंगे ना, ये भी इधर क्या होगा, सी पी सी टी से इक्वल हो जाएंगे, है ना, ये भी सी पी सी टी से इक्वल हो जाएंगे। अभी ये दोनों जब इक्वल हैं तो यानी अल्टरनेट इंटीरियर इक्वल हैं, इसका क्या मतलब है कि ये और ये क्या है, पैरेलल हो जाएंगे। तो इधर भी हम लिखेंगे but these are also alternate interior angles, therefore AD is parallel to BC, ठीक है, AD is parallel to BC, इसको नाम दे दो आप 2, ठीक है। तो इधर हो जाएगा from 1 एंड 2, तो देखो parallelogram के लिए मैंने आपको कितने क्राइटेरिया बताए थे, दो। पहला कि आमने सामने वाली साइड्स इक्वल होती हैं और आमने सामने वाली साइड्स पैरेलल होती हैं। तो आमने सामने वाली साइड्स इक्वल है, ये तो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था। अब आमने सामने वाली साइड्स पैरेलल हैं, ये हमने निकाल लिया फ्रॉम फर्स्ट एंड टू से निकाल लिया कि A B is parallel to B C and ये है ए डी, क्या है ए डी। तो A D is parallel to B C and A B is parallel to C D. So from 1 and 2 A B C D is a parallelogram, ठीक है। और आगे लिखेंगे हम हैंस प्रूव्ड। होगी theorem 8.3, ये भी बहुत इजी है। तो आई होप आपको theorem 8.3 बहुत अच्छे समझ में आई होगी। समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.